हेलो students, आज हम देखने वाले हैं क्लास टेन सब्जेक्ट ज्योमेट्री है, लेसन सेवन है मेंसुरेशंस, जिसकी आज हम प्रैक्टिस सेट सेवन पॉइंट टू देखने वाले हैं। तो वीडियो पूरा देखिएगा स्टूडेंट, और अगर मेरा वीडियो पसंद आता होगा तो आपके फ्रेंड्स लोगों में शेयर भी करो और सब्सक्राइब तो आप करते ही हो। स्टूडेंट फर्स्ट क्वेश्चन है the radii of two circular ends of frustum. अब ये फ्रस्टम क्या है ये हमको पहले पता करना चाहिए, और वो पता होने के बाद हम इजीली ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। अब स्टूडेंट फर्स्ट फ्रस्ट्रम के लिए सिंपली एक कोन लो और कोन का ऊपर का पार्ट काट दो तो आपको फ्रस्ट्रम मिल जाएगा। और सिंपली ये फ्रस्ट्रम का एक एग्जाम्पल क्या है, ग्लास। सो ग्लास एक हिसाब से कोन ही है, बट नीचे का जो कोन का पार्ट है टिप, उसको कट कर दिया गया है। सो जो ग्लास है वो फ्रस्ट्रम है, ओके। और फ्रस्ट्रम के जो फॉर्मूलेज वगैरह है वो तो देकर ही है हमको। सो फ्रस्ट्रम के दो एंड्स है और वो एंड्स के जो रेडियस है वो हमको देकर है। सो हम पहले क्या करेंगे, फ्रस्ट्रम ड्रॉ करेंगे। सो ये है हमारा ग्लास, ये है ऊपर का सर्कल और ये नीचे का सर्कल। तो उसमें ये रहेगी रेडियस। अब ये जाहिर सी बात है ये रेडियस बड़ी रहेगी, नीचे की रेडियस छोटी रहेगी, और ये उसकी हाइट है फोर्टीन और सेवन है, इसलिए ऊपर की फोर्टीन सेंटीमीटर रेडियस और नीचे की सेवन सेंटीमीटर रेडियस हम लेंगे, और हाइट है थर्टी सेंटीमीटर। और ये बकेट का एग्जाम्पल दिया गया है, <coughs> इसमें कितना पानी बैठेगा ये हमको पूछा गया है। सो स्टूडेंट पानी कितना बैठेगा, जितना उसका वॉल्यूम रहेगा। सो हेंस हमको जो बिगर रेडियस है उसको आर वन कहते हैं हम, वो है फोर्टीन सेंटीमीटर। स्मॉलर रेडियस जिसको are to कहते हैं वो सेवन सेंटीमीटर, और हाइट जिसको एच कहते हैं वो है थर्टी सेंटीमीटर। इतनी वैल्यूज हमको देकर है और इतनी ही वैल्यू हमको चाहिए होगी। So now volume of frustum, frustum की वॉल्यूम क्या है, one by three pi h in bracket R one square plus R two square plus R one into R two. ये उसकी वॉल्यूम की फॉर्मूला, ओ सॉरी वॉल्यूम का फॉर्मूला है। So one by three pi की वैल्यू फिलहाल में अभी सोचा नहीं है मैंने, सो फोर्टीन है सेवन है, इसलिए ट्वेंटी टू बाय सेवन ले सकते हैं हम, क्योंकि कट होने के चांसेस है। So twenty two by seven into h है thirty into R one square यानी कि फोर्टीन का square plus R two square मतलब सेवन का square plus R one into R two fourteen into seven, ठीक है। So one by three into twenty two by seven into thirty, fourteen का स्क्वायर वन नाइन्टी सिक्स, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन और fourteen seven jar ninety eight, so three one jar three, three ten jar thirty, so twenty two into ten, two hundred twenty upon seven into इन तीनों की अगर प्लस करेंगे हम सो ये आएगी थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री, अट्ठाईस ट्वेंटी एट। सो अगर इसको हम सॉल्व करेंगे सो सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट और seven nine jar sixty three, so two hundred twenty multiply by forty nine, so ये आया one thousand ten thousand seven hundred eighty centimetre cube. ठीक है, अब इतना उसका वॉल्यूम है, अब जितना वॉल्यूम है उतना पानी बैठेगा, इतना वॉल्यूम इतना पानी बैठेगा, पर पानी पूछे किसमें है, लीटर्स में, और one litre is equals to one thousand centimetre cube. So इसको हमको क्या करना पड़ेगा, वन थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा। So hence water capacity of bucket किसमें, लीटर में। So ten thousand seven hundred eighty divided by one thousand, so one two three one two three, so ten point seven hundred eighty litre इतना पानी उसमें बैठेगा। सो स्टूडेंट ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, ज़्यादा कुछ इसमें था नहीं, और वैसे भी ये लेसन में ऐसे भी कुछ नहीं है, फॉर्मूला पता होना चाहिए बस, तो आप आंसर निकाल सकते हो। सेकंड क्वेश्चन देखेंगे हम। The radii of ends of frustum are 14 and 6 centimeter respectively. So frustum है फिर से, ये फ्रस्ट्रम मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, रेडाई देके है। अब जो बिगर रेडाई है वो ये आर वन यूज़ करते हैं हम, 14 और 6 है इसलिए 14 सेंटीमीटर 6 सेंटीमीटर, ये आर वन है ये are to है, और हाइट है 6 सेंटीमीटर, ठीक है, तो हाइट भी है 6 सेंटीमीटर जो है एच। सो आर वन कितना है 14, are to कितना है 6 और एच कितना है 6 सेंटीमीटर। ठीक है, इतने वैल्यूज तो हमको देकर है। अब इसमें <coughs> सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं, curve surface area, total surface area, volume, pi की वैल्यू 3.14 यूज करो बोलते। इस कंडीशन में स्टूडेंट हमको सिर्फ एक चीज कम है, वो है स्लैंट हाइट देकर नहीं है। तो बस अगर हमने स्लैंट हाइट निकाल ली इसकी, यानी ये है स्लैंट हाइट, ये या तो ये बोलो, दोनों में से एक। So slant height जिसको एल कहेंगे हम, उसका फॉर्मूला है under root H square plus R one minus R two whole square. So H square means six square plus R one minus R two fourteen minus six, इसका होल स्क्वायर, दोनों भी अंडर रूट में, six six are thirty six plus fourteen minus six eight, eight का स्क्वायर सिक्सटी फोर। सो ये आया अंडर रूट हंड्रेड यानी कि टेन, यानी slant height L is equals to ten मिल चुकी है हमको। अब हमको कोई भी फॉर्मूला हमने यूज़ किया तो उसमें से हमको वैल्यू मिल जाएगी। सबसे पहले हम देखेंगे curve surface area. So curved surface area, curve surface area कितना है, pi L, pi L in bracket R one plus R two, ये कर्व सरफेस एरिया का फॉर्मूला है। So three point fourteen into slant height अभी निकाली थी हमने ten into R one plus R two, fourteen plus six, fourteen plus six, so thirty one point four आएगा। ये टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो आप multiply by fourteen plus six twenty. So इसको अगर आप सॉल्व करते हो so six hundred twenty eight square centimetre, ये मिल गई फर्स्ट चीज़। सेकंड है टोटल सरफेस एरिया के लिए निकालेंगे हम, total surface area, total surface area का formula pi L in bracket R one plus R two plus pi R one square plus pi R two square. Pi L in bracket R one plus R two, इसको अभी ही सॉल्व किया है हमने सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी एट, इसलिए इसको मैं ये पूरे वैल्यू को सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी एट ये फ्रॉम वन लिख दूंगा मैं कि सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी एट प्लस यहाँ पर पहले ही लिख देता हूँ मैं फ्रॉम वन। देखो स्टूडेंट मैंने क्या किया, यहाँ पर वैल्यू देकर है pi L R one plus R two यानी कर्व सरफेस एरिया, वो कर्व सरफेस एरिया मैंने यूज कर लिया। दूसरा अब ये इनके, अ, क्या बोलेंगे हम इसको, जो सर्कुलर एरिया है वो ऊपर का एरिया और नीचे का एरिया दोनों सर्कल है, इसलिए pi R square pi R square है ना। So three point fourteen into R one square means fourteen का square plus three point fourteen into R two का स्क्वायर मीन्स सिक्स का square. So six hundred twenty eight plus three point fourteen plus fourteen का स्क्वायर वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स देखो आप ये प्लस लिखा है मैंने, ये मल्टीप्लाई चाहिए था, प्लस 3.14 इंटू सिक्स का स्क्वायर 36। अब ये पूरों को अगर आप सॉल्व करोगे तो one thousand nine hundred eight, sorry, one thousand three hundred fifty six point four eight square centimetre इसका आंसर आएगा। अब इसको ज़्यादा सॉल्व करूँगा नहीं मैं। <coughs> तो थर्ड बचा हमारा volume. So volume is equals to, और वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या है, one by three pi H in bracket R one square plus R two square plus R one into R two. अभी हमने वॉल्यूम ऑफ फर्स्ट टर्म निकाला ही था ये फॉर्मूला पहले क्वेश्चन में। तो वन बाय थ्री पाई की value three point fourteen into H means height जो कि है six into R one plus R two fourteen square plus six square plus fourteen into six. So one by three into three point fourteen into six, fourteen का square one hundred ninety six, six का square thirty six plus fourteen six are eighty four, so three two jar six, three point fourteen into two into ये इनको प्लस करेंगे हम 316, और अगर इन सबको मल्टीप्लाई अगर आप करोगे सो 1984.48 सेंटीमीटर क्यूब ये उसका वॉल्यूम आ जाएगा। सो स्टूडेंट देखो इस टाइप से हमने क्वेश्चन 2 सॉल्व किया। यहाँ से हमने सॉल्व करना स्टार्ट किया था, हमको जो वैल्यू देकर थी उसमें स्लैंट हाइट नहीं थी, स्लैंट हाइट निकाले पहले, फिर curve surface area, total surface area और वॉल्यूम, ये तीनों भी हमने वैल्यू निकाल ली है। उसके बाद क्वेश्चन थर्ड है student, the circumference of circular faces of frustum are 132 centimetre and 88 centimetre. Circumference यानी कि इनका पेरीमीटर, सीधी सीधी बात अगर देखा जाए तो यानी सर्कल के पेरीमीटर को सरकमफरेंस कहा जाता है। दोनों भी सर्कल जो ऊपर और नीचे के सर्कुलर शेप्स है उनका सरकमफरेंस हमको देकर है। उसके साथ ही और क्वेश्चन में देकर है कि हाइट है 24, हाइट भी वहाँ पर है। To find the curve surface area of the frustum complete the following activity. नीचे की दी गई एक्टिविटी है उसको कंप्लीट करना है। अब स्टूडेंट कंप्लीट करने के लिए हम एक एक देखेंगे। सरकमफरेंस है two pi R one, one thirty two है, one thirty two upon pi यानी टू पाई, अगर इसको हम सॉल्व करते हैं सो ये ट्वेंटी टू बाई सेवन आएगा। देखो One thirty two upon two, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय twenty two upon seven, और ये सेवन चला जाएगा ऊपर, ठीक है। आ रहा है यहाँ तक समझ में? थोड़ा सा मैं जूम इन कर देता हूँ आपको और क्लियरली दिखेगा। फिर eleven two jar twenty two, eleven one jar eleven, eleven two jar twenty two, two one jar two, two six jar twelve, two one jar two, two three jar six, seven three jar twenty one, और यहाँ पर हम सेंटीमीटर ले लेंगे। फिर सरकमफ्रेंस सेकंड का eighty eight upon two pi, तो फिर से eighty eight into seven upon two into twenty two. देखो वही वन थर्टी टू की जगह एटी एट यूज़ किया मैंने बस, बाकी ट्वेंटी टू बाई सेवन जो डिवाइड का डिवाइड ये ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो गया। So twenty two one jar twenty two, twenty two four jar eighty eight, two one jar two, two two jar four, seven two jar fourteen centimetre, ठीक है। सरकमफ्रेंस के हिसाब से हमने रेडियस निकाल ली है क्योंकि हमको रेडियस पता होना चाहिए, क्योंकि उन्होंने पूछा है कर्व सरफेस एरिया। उसके लिए स्लैंट हाइट भी पता होनी चाहिए। स्लैंट हाइट के लिए formula S under root S square plus R one minus R two whole square. So इसमें वैल्यू हम एक्स्ट्रा में यहाँ पर पुट करेंगे। So H square means twenty four square plus R one minus R two, twenty one minus four two whole square, twenty one minus fourteen whole square. So twenty four का स्क्वायर चाहिए था यहाँ पर, और ट्वेंटी वन में से फोर्टीन माइनस करो, सेवन का स्क्वायर चाहिए था। सो ट्वेंटी फोर का स्क्वायर है five hundred seventy six plus seven का स्क्वायर फोर्टी नाइन, और इनको प्लस करोगे आप तो वो आंसर आएगा six hundred twenty five under root में। सो वो आएगा ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, यानी स्लैंट हाइट मिल गई, ठीक है। ये वैल्यू अभी देखो, अब एक्टिविटी है तो वहाँ पर लिखने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पर तो ये जो मैं लिख कर दे रहा हूँ बॉक्स में वही लिखना है, बट ये सॉल्व कैसे करना है वो मैं बता रहा हूँ आपको। इसके साथ ही स्लैंट हाइट मिल गई और radius R one R two मिल गए बस, और हाइट भी पता हो गई, इसलिए अब हम वैल्यूज पुट आउट करेंगे। पाई यानी कि curve surface area pi in bracket R one plus R two into L. So R one कितना था ट्वेंटी वन, यानी कि pi into twenty one plus R two fourteen into L कितना आया अभी ट्वेंटी फाइव आया था। So pi into twenty one plus fourteen thirty five into twenty five, ठीक है। सो इसको अगर सॉल्व किए तो पाई की वैल्यू उन्होंने ट्वेंटी टू बाई सेवन लो कहा था। So twenty two by seven into thirty five into twenty five, seven five jar thirty five. देखो So seven five are thirty five, two five are ten, one carry, five two are ten plus one, eleven into twenty five, twenty five zero zero, twenty five one are twenty five, five carry two आया, सॉरी टू carry, twenty five one ज़ार twenty five, twenty six, twenty seven, two hundred, sorry two thousand seven hundred fifty square centimetre ये आया कर्व सरफेस एरिया। ओके, तो स्टूडेंट ये एक्टिविटी हमने सॉल्व की है। तो ये था स्टूडेंट हमारा प्रैक्टिस सेट 7.2। होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय।